नमस्कार प्यारे बच्चों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। मैं बृजबाला आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आपके लिए एक ही मात्रा से संबंधित पाठ मेला लेकर आई हूँ। बच्चों, आज इसमें हम एक ही मात्रा पढ़ेंगे और समझेंगे। इसे समझने के लिए हमें पाठ का वाचन करना होगा। बच्चों, पाठ नौ, इस पाठ का नाम है मेला और यह पाठ एक ही मात्रा से संबंधित है। तो चलो आप हम एक ही से संबंधित पाठ पढ़ते हैं। रमेश और रेखा अपने माता पिता के साथ नाना जी के घर जाने के लिए निकले। वे सब मेला देखना चाहते थे। वे रेलगाड़ी से देहरादून गए। रेलगाड़ी हरी लालटेन देखने के बाद चल पड़ी। रेखा ने रेलगाड़ी से कई खेत और पेड़ देखे। बच्चों, अब आपने इस पाठ पर ध्यान देना और ध्यान से इस पाठ को समझना है। इस पाठ में एक ही मात्रा से संबंधित कई शब्द आए हैं, जैसे रमेश, रेखा, निकले, मेला, देखना, देहरादून, रेलगाड़ी, लालटेन, देखने, रेखा, खेत और पेड़। इस तरह से ये सब शब्द जो है एक ही मात्रा इस इन शब्दों पर लगी हुई है। जैसे पेड़, प, ए, ड़, पेड़, खेत, ख, ए, त, खेत, रेलगाड़ी, रे, र, ए, ल, गा, ड़, ई। इस तरह से एक ही मात्रा इन शब्दों पर लगी हुई है। आपने इन शब्दों को ध्यान से पढ़ना है और इनका बार बार पढ़ने का अभ्यास करना है। इस पाठ में एक ही मात्रा से संबंधित कई शब्द आए हैं जो कि आपने इस पैराग्राफ में पढ़े। चलो बच्चों, अब इससे अगला पैराग्राफ हम इस पाठ में आया हुआ जो पैराग्राफ है उसको पढ़ते हैं। इस पर ध्यान देना आपने। रेलगाड़ी से उतरकर वे नाना जी के घर गए। वे सब बच्चे रेलगाड़ी से उतरे और वे अपने नाना जी के घर गए। नाना जी उनके आने से बहुत खुश हुए। बच्चों, और जब बच्चों के नाना जी ने उनको वहाँ अपने घर में देखा तो वे बहुत खुश हुए। जैसे आप सब अपने नाना जी के घर जाते हो और आपके नाना जी और नानी जी आपको देखकर बहुत खुश होते हैं। नाना जी की हवेली बहुत बड़ी थी और यहाँ पर आपने ध्यान देना है, जो हवेली शब्द है इसमें ब, व को एक ही मात्रा आई हुई है। तो आपको जैसे तस्वीर में दिख रही है, ये इस तरह की की नाना जी की हवेली थी जो कि बहुत बड़ी थी। पर उस घर घर में, उस हवेली में इधर नाना जी अकेले रहते थे। नाना जी के साथ इस बड़े से घर में, इस बड़ी सी हवेली में और कोई नहीं रहता था। इस घर में, इस हवेली में नाना जी बिल्कुल अकेले रहते थे। और बच्चों, आपने अकेले शब्द भी ध्यान से देखना है। इसमें भी क को एक ही मात्रा लगी हुई है और ल को भी एक ही मात्रा लगी हुई है। इस तरह से इस पैराग्राफ में भी जैसे रेलगाड़ी, उनके क के ऊपर, हवेली व के ऊपर और अकेले क और ल के ऊपर ए की मात्रा लगी हुई है। तो आपने इनको साथ में लिखना भी है और इसका वाचन भी करना है। इस तरह से आपकी मात्रा जो है वह बहुत ही अच्छी हो जाएगी और आपको कोई समस्या भी नहीं आएगी मात्रा सीखने के लिए। चलिए बच्चों, अब अगला पैराग्राफ पढ़ते हैं। दूसरे दिन सवेरा हुआ, सब उठकर नहाए। जैसे कि आपको तस्वीर में दिख रहा है, यहाँ पर सवेरे की पिक्चर लगी हुई है। तो दूसरे दिन सवेरा होता है, सब बच्चे उठकर नहाते हैं। नहाने के बाद क्या होता वो देखो, सब बच्चे उठकर नहाए। फिर उन सबने उठकर गणेश जी की पूजा की। आपको पता है बच्चों, जब भी हम कोई शुभ काम करते हैं या सुबह जब भी उठते हैं तो हम भगवान जी का नाम लेते हैं। इस तरह से उन बच्चों ने भी भगवान का नाम लिया और गणेश भगवान की पूजा की। और गणेश को भी अण को एक ही मात्रा आई हुई है, इस पर भी आप ध्यान देंगे। उसके बाद वे फिर मेला देखने चल पड़े। मेले में वे सब झूला झूले। जैसे आपको तस्वीर में दिख रहा है, बच्चे झूला झूलते हुए बहुत ही खुश नजर आ रहे हैं। तो इस तरह से उन बच्चों ने मेले में जाकर झूला झूला और वे बहुत ही खुश हुए झूला झूलकर। उसके बाद वे सब बच्चे भालू का खेल देखने गए और उन्होंने भालू का खेल देखा। जैसे भालू डुगडुगी बजाता है और अपना नाच दिखाता है। इस तरह से सब बच्चों ने मेले में एक बहुत ही सुंदर भालू का खेल देखा। फिर वे मिठाई खाने के लिए आ जो आपको भी मिठाई बहुत स्वादिष्ट लगती होगी और आप भी सब मिठाई तो खाते ही हैं। इस तरह से उन्होंने बेसन की बर्फ़ी, जलेबी और पेड़े खाए। मेले में जाकर उन्होंने बेसन की स्वादिष्ट बर्फ़ी खाई, जलेबी खाई और साथ में पेड़े भी खाए। फिर वे सब केले, सेब लेकर घर वापस आ गए। फिर उन्होंने मेले में से फ्रूट खरीदे और वे घर वापस आ गए। सबने घर में आकर फल खाए। फिर नाना जी के साथ बहुत सारी उन्होंने मस्ती की। उसके बाद नाना जी ने सबसे कहा, अगले साल तुम सब फिर मेला देखने देहरादून ज़रूर आना। जैसे बच्चों, आपको देहरादून की यहाँ पर तस्वीर।
वे सब वापस अपने घर आ गए। अब बच्चों, मैं आपको एक ही मात्रा से संबंधित कुछ शब्द लिखकर और समझाना चाहती हूँ। जैसे यहाँ पर एक ही मात्रा से संबंधित मैंने शब्द लिखे हुए हैं। रेलगाड़ी, मेज़, ठठेरा, जलेबी, महकते, उछलते, कूदते, गणेश, देहरादून। इन सब शब्दों पर किसी न किसी वर्ण के ऊपर एक ही मात्रा लगी हुई है। आपने इन शब्दों को अपनी कॉपी पर लिखना है और साथ में इन्हें पढ़ना भी है। इसी के साथ बच्चों, हमारा पाठ यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।